Bhopal से खबर, जहाँ BJP में महापौर प्रत्याशी चयन को लेकर बैठकों का दौर जारी है। सीएम शिवराज सिंह चौहान और संगठन पदाधिकारियों की यह बैठक जारी है। आठ से दस नाम की सूची जारी हो सकती है। वहीं प्रदेश प्रभारी मुरलीधर राव, वीडी शर्मा, हितानंद शर्मा इस बैठक में मौजूद हैं और लगातार मंथन जारी है। BJP मुख्यालय में संगठन की बैठक के बाद सीएम हाउस पहुँचे हैं ये सभी अधिकारी और आपको बता दें पदाधिकारियों में प्रत्याशियों के नामों को लेकर लगातार चर्चा भी जारी है। प्रत्याशियों के नामों को अंतिम रूप देने की तैयारी में BJP जुटी हुई है। तो सोमवार को सीएम शिवराज सिंह चौहान दिल्ली भी जाएँगे। बता दें कि लगातार संगठन स्तर पर संगठन के पदाधिकारियों के साथ चर्चा जारी है। आठ से दस नाम आज घोषित हो सकते हैं। वहीं बता दें कि इस बैठक को अभी सीएम शिवराज सिंह चौहान संबोधित भी कर रहे हैं। लगातार चर्चा जारी है। BJP में महापौर प्रत्याशी चयन को लेकर लगातार चर्चा जारी है। चलिए इस खबर पर हमारे साथ executive editor Manoj Saini live जुड़ गए, उनका रुख कर लेते हैं। मनोज जी, प्रत्याशियों के नामों पर लगातार मंथन जारी है, क्या इससे कुछ अमृत भी निकला है?
देखिए, अमृत तो निकला है कुछ और वो दिखाई भी देगा। मुझे लगता है कि एक दो घंटे बाद जब सूची सामने होगी तो आठ से दस लोगों की सूची आज जारी हो सकती है। लगातार भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर में वरिष्ठ नेताओं के बीच में चर्चा चलती रही। फिर जो नाम सार्ट आउट हुए हैं उनको लेकर तीनों नेता, तीनों बड़े नेता, मध्य प्रदेश के प्रभारी मुरलीधर राव और बीडी शर्मा प्रदेश अध्यक्ष, या बात करें हितानंद शर्मा जो प्रदेश संगठन महामंत्री है, तीनों रवाना हुए हैं सीएम हाउस में और करीब एक घंटा से ज़्यादा हो चुका है वहाँ पर बैठक चल रही है। क्योंकि सीएम बड़े सीनियर लीडर हैं, लगातार भारतीय जनता पार्टी के सीनियरिटी के बतौर भी देखें तो भी मध्य प्रदेश के मुखिया भी हैं, तो अब उनसे भी चर्चा होना है और चारों नेता मिलकर अंतिम रूप देने में लगे हैं। लेकिन जो खबरें आ रही उसके मुताबिक जिस अमृत की आप बात कर रही हैं, तो अमृत कुछ लोगों को तो मिल सकता है आज मंथन के बाद। जैसा हमने देखा लगातार Bansal News कुछ नामों को चला भी रहा है, जैसे उज्जैन से यदि हम बात करें तो मुकेश टटवाल की बात कही जा रही है, सतना से योगेश ताम्रकार तो बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कह दिए हैं कि शिवराज जी ने सुबह सुबह साढ़े सात बजे उनको बधाई भी दे दी है।
जी।
इसी तरह माधुरी पटेल की बात करें जो बुरहानपुर से आती है, या फिर पोरवाल की बात करें जो रतलाम से आते हैं, ये सब वो नाम है जिन पर रात को ही सहमति हो गई थी। लेकिन कुछ नए नाम पर भी सहमति, जैसे देवास से आज गायत्री राजे यहाँ पहुंची हुई थी, उनसे भी चर्चा हुई है, उसके बाद वहाँ किसी एक नाम पर सहमति बनने जा रही है।
जी।
माया सिंह ग्वालियर के नाम पर सहमति बनने जा रही है, तो हमें लगता है कुछ अमृत निकलेगा और आठ से दस नामों की सूची आज जारी हो सकती है।
बिल्कुल मनोज जी, प्रत्याशियों के नामों को अंतिम रूप देने की तैयारी तो चल रही है, लेकिन इस बीच अब सोमवार को सीएम दिल्ली भी जाने वाले हैं और गृहमंत्री से मुलाकात भी करने वाले हैं, ऐसी भी कयास लगाए जा रहे हैं। तो क्या नामों पर मुहर दिल्ली में लग सकती है?
देखिए, अलग-अलग कैबिनेट मंत्रियों से, केंद्र के मंत्रियों से मुलाकात होना है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की, लेकिन जाहिर सी बात है ऐसे दौर में जब वो दिल्ली जा रहे हैं तब प्रत्याशियों के नाम को लेकर कुछ जगह चिंता भी है भारतीय जनता पार्टी के भीतर और प्रत्याशियों को लेकर, और ये भी सही नहीं हो पा रहा है कि आखिर किन को प्रत्याशी बनाया जाए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने एक लाइन तय की है कि जो विधायक है उनको टिकट नहीं दिया जाएगा, पर इंदौर और Bhopal को लेकर पैच फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। तो उसमें यदि ऐसा होता है तो फिर कृष्णा गौर विधायक की संभावना यही है कि शायद उनके नाम पर अंतिम मोहर लगे। इसी तरह रमेश मुंदड़ा भी आज मिलने पहुंचे थे या उनको बुलाया गया तो ये तो स्पष्ट नहीं हुआ है, तो उनके नाम पर भी मोहर लग सकती है और यदि ऐसा होगा तो फिर क्राइटेरिया चेंज करना होगा। तो संभावना यही जताई जा रही है कि कल मुख्यमंत्री जब दिल्ली पहुंचेंगे तो इन मुद्दों पर भी चर्चा हो सकती है और इसीलिए हम ये कह रहे हैं कि पूरे सोलह नामों की सूची आज दिखाई देगी, इसकी उम्मीद कम है।
बिल्कुल।
आठ से दस नामों की सूची सामने आ सकती है, कुछ नाम एक दो दिन बाद देखने को मिल सकते हैं।
बिल्कुल सही कहा मनोज जी आपने कि 16 प्रत्याशियों के नाम आज तय हो जाएंगे ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन 8 से 10 नाम जिन पर लगातार चर्चा जारी थी, कहीं ना कहीं इन पर मुहर आज शाम तक लगने की उम्मीद है। देखना होगा कि कल CMShivrajSingh चौहान जब दिल्ली जाएंगे तो वहां पर मुलाकात के बाद और क्या कुछ स्पष्टीकरण इस विषय पर हो जाता है, लेकिन फिलहाल सभी को इंतजार है कि आखिर BJP अपने पत्ते कब खोलेगी। बहुत धन्यवाद आपका तमाम बातचीत के लिए।